एक शाम मुझे बड़ी तेज भूक लग रही थी तो रास्ते में मैंने एक रेस्टरॉण देखा और उसके अंदर चला गया एंड अंदर देखा कि वो पूरी तरह खाली था और उसमें से कुछ अजीब ही बदबू आ रही थी फिर जैसे ही मैं वहाँ बैठा तो एक बूड़ा आदमी मीन्यू लेकर आया जिसमें बड़ी वाहियाद वाहियाद डिशेस थी तो मैंने उनमें से ही एक ओर्डर करने का डिसाइड किया और जब पीछे देखा तो डर गया क्योंकि वह बूड़ा आदमी मुझे चिप कर घूर रहा था जिसके बाद उसने बड़ी अजीब तरह से ओर्डर लिया मगर फिर दस मिनट बीत गई मगर मुझे अंदर से कुछ खाना बनाने की आवाज ना आई तो मैंने पीछे देखा और डर से काप गया क्योंकि वह बूड़ा आदमी खाना बनाने की बजाए मेरे पीछे बैट कर मुझे घूर रहा था तो मैं चुप चाप उठकर उस स्पूकी रेस्टरॉन से भाग निकला